जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, मैं विराट चौधरी स्वागत करते हैं आपके अपने YouTube channel commando academy में। दोस्तों आज का वीडियो स्पेशली SSC GD में जो आपको DOCUMENTS VERIFICATION होंगे उससे संबंधित काफी सारे कमेंट्स आ रहे थे बच्चों के और बोल रहे हैं कि सर हमने ये DOCUMENTS पहले नहीं बनाया था, अब बना ले क्या, या मैं ओबीसी से हूं लेकिन मेरा रिजल्ट जनरल कैटेगरी में आया है तो क्या मेरे को ओबीसी के DOCUMENTS की जरूरत पड़ेगी या नहीं पड़ेगी, या मैं जिस भी कैटेगरी से बिलोंग करता हूं उस कैटेगरी के मेरे पास में DOCUMENTS है या अभी बना लूं क्या। नोटिफिकेशन के अनुसार दिया हुआ था कि आपको फॉर्म भरने से पहले पहले आपके पास में वो DOCUMENTS होने चाहिए, तो क्या इसकी वजह से सिलेक्शन रुकता है या नहीं रुकता? मैं आपको बताता हूँ, सिलेक्शन रुकता है। कई बार ऐसा हुआ है SSC GD में जब फाइनल मेरिट आने वाली है उससे पांच दिन दस दिन पहले बच्चों के पास में नोटिस जाते हैं और सीधा बोल दिया जाता है कि आपको आउट कर दिया गया इस रीजन से, तो आपका रिजल्ट में नाम ही नहीं आएगा, आप कंपटीशन से हट जाएंगे। अब कौन कौन सी बातें हैं वो देखिए। देखो सबसे पहले जो जरूरी है आपकी टेंथ क्लास की मार्कशीट में जो आपने परसेंटेज, जो रोल नंबर, जो भी फिलअप किया है, मतलब आपकी मुख्य रूप से डीओबी, डेट ऑफ बर्थ, आपका नाम, आपके फादर का नेम और आपके मदर का नाम, ये बिल्कुल करेक्ट होनी चाहिए, यानी सौ परसेंट करेक्ट होने चाहिए, इनमें कुछ भी नहीं। किसके? जो आपने फॉर्म अप्लाई किया। अगर आपने जो फॉर्म अप्लाई किया और अगर ये नाम नहीं मिले तो इसका आप इंतजार भी मत करना रिजल्ट का, ठीक है। दूसरी चीज, जो आपका ओबीसी सर्टिफिकेट है या आपका एससी एसटी जो भी सर्टिफिकेट है या ईडब्ल्यूएस है, इन सभी में भी आपका नाम आपकी टेंथ क्लास की मार्कशीट के अनुसार होना चाहिए और आपकी डेट ऑफ बर्थ भी सेम होनी चाहिए। अब बहुत सारे बच्चे बोल रहे हैं कि सर गलती से हमारी डेट ऑफ बर्थ गलत लिख दी तो आपको आउट कर दिया जाएगा। यानी आपकी डेट ऑफ बर्थ और फॉर्म में अप्लाई की हुई डेट ऑफ बर्थ बिल्कुल सही होनी चाहिए, भले ही आप उसके अनुसार दोनों के अनुसार भी आप एज क्राइटेरिया में हैं, वो मैटर नहीं करेगा। आपने गलत लिख दी इसका मतलब क्या है, आपको आउट कर दिया जाएगा। अब बहुत सारे बच्चे ये बोलेंगे सर हमने पहले नहीं बनाया, नोटिफिकेशन में लिखा हुआ था फॉर्म अप्लाई से पहले आपके पास में ये DOCUMENTS होने चाहिए थे, लेकिन बहुत सारे बच्चे बोले सर हमने पहले नहीं बनाया, अब बना लें क्या? बिल्कुल अब बना सकते हैं आप, अभी भी वक्त है, अभी आप बना लीजिए। अगर आप अभी भी बना के वो डॉक्यूमेंट दिखा देते हैं तो आपको प्रॉब्लम नहीं होगी, जो भी आपका इनमें से जो भी सर्टिफिकेट है वो। अब कुछ बच्चे ये बोल रहे हैं कि सर हमारा रिजल्ट जनरल में आया, हमको ओबीसी बनाना जरूरी है क्या? बिल्कुल बनाना जरूरी है, आपका चाहे रिजल्ट किसी में आया हो, लेकिन आप जिस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं उस कैटेगरी का आपके पास में सर्टिफिकेट होना चाहिए। मान लो आप जनरल से हैं तब तो नहीं चाहिए, लेकिन आप ईडब्ल्यूएस से अगर अप्लाई किए हैं, रिजल्ट से आपका जनरल में आया चाहे किसी में भी आया, लेकिन आपके पास में वो DOCUMENTS होना जरूरी है, ठीक है। दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट है आपका डोमिसाइल यानी मूल निवास।
इसके चक्कर में बहुत सारे बच्चे बाहर हो जाते हैं। मूल निवास ये मान के चलिए मेन है। टेंथ क्लास की मार्कशीट के बाद में सबसे इंपॉर्टेंट DOCUMENTS कौन सा है? मूल निवास, जिसको रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट भी बोलते हैं, डोमिसाइल सर्टिफिकेट बोलते हैं। इसका क्या है, ये आपके बनता है जिला वाइज। तो आपने फॉर्म में जो जिला लिखा है उसी जिले का आपके पास में डोमिसाइल सर्टिफिकेट होना चाहिए। मान के चलिए कि आप बिलोंग करते हैं किसी जिले से, वो बॉर्डर एरिया है या बॉर्डर एरिया नहीं है, लेकिन आपने गलती से जयपुर की जगह मान लो जैसलमेर भर दिया, अब जैसलमेर बॉर्डर एरिया है, जयपुर है नहीं, तो उसका एक आरक्षण जुड़ता है। तो अगर आपने वैसा कर दिया फिर आपने DOCUMENT VERIFICATION में जयपुर वाला दिखा दिया तो आपको सीधा आउट कर दिया जाएगा। इसके संशोधन के लिए कोई भी नियम नहीं है, साफ लिखा हुआ है एसएससी की नोटिफिकेशन में। ठीक है, यानी जहां से आपने फॉर्म अप्लाई किया वहां का आपके पास में डोमिसाइल होना चाहिए। यानी जिस जिले से आपने भरा है कि मेरा गृह जिले नागौर है, तो आपके पास में नागौर का डोमिसाइल सर्टिफिकेट होना चाहिए। दूसरी बात, अगर आप ओबीसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपके पास में ओबीसी का सर्टिफिकेट होना चाहिए। ध्यान रखिए, अगर आपने अभी तक नहीं बनाया बना लीजिए। अगर आप एससी एसटी सर्टिफिकेट या ईडब्ल्यूएस से बिलोंग करते हैं वो भी आपके पास में सर्टिफिकेट होना चाहिए। मूल निवास में भी आपका जो नाम और आपके पिता का नाम बिल्कुल समान होना चाहिए, बिल्कुल भी इसमें मिस्टेक नहीं होनी चाहिए। मुख्य रूप से जो क्वेश्चन आता है वो कि सर मैंने पहले नहीं बनाया अब बना लूं क्या? हाँ, अभी भी बना लो। नोटिफिकेशन के अनुसार तो आप आउट हो, लेकिन इतना कोऑपरेट होता है आपको आउट तो नहीं करेंगे, ठीक है, क्योंकि उनको पता है कि कई बार ऐसा होता है तहसीलदार हड़ताल पे होता है या कुछ भी। अगर आपको आउट कर दे तो फिर आप मेरे से संपर्क कर लेना, मैं आपको उसका समाधान बता दूंगा किस प्रकार से आपको कोर्ट में उसकी पिटीशन फाइल करनी है। हंड्रेड परसेंट आपका सिलेक्शन हो जाएगा। सिलेक्शन मतलब उससे तो बाहर हो जाओगे, सिलेक्शन तो नंबरों से होगा। उसके लिए आप पिटीशन फाइल कर सकते हो कि भाई उस दौरान मैं बीमार था, या उस दौरान कुछ ऐसी घटना थी, या उस दौरान तहसीलदार छुट्टी पे थे या पटवारी छुट्टी पे थे, जिसकी वजह से मेरे DOCUMENTS नहीं बन पाए, तो वो पिटीशन फाइल करके भी आप क्लियर कर सकते हो, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। समझ गए बात को। मुख्य रूप से जो दो DOCUMENTS है वो आपको DOCUMENT VERIFICATION में चाहिए चाहिए। एक तो टेंथ क्लास की मार्कशीट, एक तो इसमें डेट ऑफ बर्थ अगर गलत हुई आपको आउट कर देंगे। एक जो जिले का, जिस जिले से आपने अप्लाई किया उसी जिले के आप नागरिक होने चाहिए, वहां का डोमिसाइल आपके पास में होना चाहिए, आपका कास्ट सर्टिफिकेट आपके पास में होना चाहिए, और एक आपने जो फॉर्म में अप्लाई किया उसमें और आपकी डिटेल सेम होनी चाहिए, मदर फादर और आपके नाम की। ये मुख्य DOCUMENTS है, ठीक है। इसके अलावा भी अगर आपका कोई डाउट है तो आप पूछ लीजिए, मैं आपको बताने के लिए तैयार हूं। जय हिंद, जय भारत।